Hey guys, welcome to my channel. Recently मैं गई थी Sarojini Nagar Market और यहाँ पे अभी समर का बिल्कुल न्यू और लेटेस्ट कलेक्शन आ चुका है। तो आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी शॉप्स दिखाऊंगी जहाँ पे आपको कुछ यूनिक आइटम्स एक रीजनेबल प्राइस पर मिल जाएंगे। गाइस, सरोजनी नगर पर मैंने कुछ दिन पहले भी एक वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने कपड़े और ज्वेलरी के अलावा कुछ डिफरेंट आइटम्स की शॉप इंक्लूड करी थी। तो अगर आप कपड़े और ज्वेलरी के अलावा भी कुछ और ट्राई कर रहे हैं तो आप वो वाली वीडियो जाके देख सकते हैं। उसके लिए मैंने आई बटन पे लिंक दे दिया, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो बिना देर करे आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे ही आप मार्केट में एंटर करेंगे, जब आप मेट्रो स्टेशन वाली साइड से आएंगे और मार्केट में एंटर करेंगे तो एंटर करते ही आपको राइट हैंड साइड पर दिखेगी ये बैग की शॉप। और इस वाली शॉप पे आपको मिल जाएंगे 250 से लेकर 500 की रेंज के बैग। जो ये बड़े वाले बैग्स आप देख रहे हो, ऑफिस गोइंग वाले बैग, ये वाले बैग 500 की रेंज में थे, फिक्स प्राइस था। साथ ही इन बैग्स में आपको बहुत अच्छे अच्छे कलर्स मिल जाएंगे, बिल्कुल न्यू कलर्स। जो बैग का फैब्रिक है वो बहुत ही अच्छा है। जब मैं लास्ट टाइम गई थी तो मैं एक बैग लेके आई थी और तब से मैं उस बैग को यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा फैब्रिक, उसका सॉफ्ट फैब्रिक है और जिप वगैरह भी बहुत ही स्मूथ है। इसमें काफ़ी न्यू कलर्स भी थे जैसे येलो वगैरह। तो साथ ही आपको मिल जाएंगे इस तरीके के छोटे स्लिंग बैग्स जो ट्रैवलिंग वगैरह में काफ़ी ईजी रहते हैं। जो छोटे वाले बैग हैं ये बैग टू फिफ्टी रुपीज़ में अवेलेबल थे और जो बड़े वाले बैग हैं वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ में। तो अगर आप सरोजनी नगर जाते हैं तो एक बार इस शॉप को ज़रूर चेकआउट करें। बैग के शॉप के नेक्स्ट जो शॉप है वो है ये चिकनकारी कुर्तीज़ के शॉप। इस शॉप पे आपको बहुत सारे कलर्स की चिकनकारी कुर्तीज़ मिल जाएंगी, मिरर वर्क, गोटा पत्ती वर्क वाली छः सौ छः सौ रुपये में। पर इन वाली कुर्तीज़ पे लाइनिंग नहीं थी। Sarojini Nagar Market में अगर आप ज्वेलरी लेना चाहते हो तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। इस तरीके की फैशन ज्वेलरी जैसे कि हेयर क्लिप्स, बैंड्स, इयररिंग्स वगैरह आपको सौ रुपये, पचास रुपये, एक सौ पचास रुपये तक की रेंज में बहुत सारे मिलेंगे। बहुत सारे वेंडर्स होते हैं इनके। साथ ही ये वाली जो ज्वेलरी होती है ये बहुत ही लाइट वेट होती है, बिल्कुल भी हैवी फील नहीं होती। और ये वाली जो ज्वेलरी है इसका आप एक अच्छा खासा कलेक्शन बना सकते हो। बहुत सारी ज्वेलरी खरीद के आप अपनी अलग अलग आउटफिट्स के साथ मैच कर सकते हो। इयररिंग्स में तो इतनी ज़्यादा वैरायटी है ना, जैसे ये फ्रूट्स वाले इयररिंग्स, ये वाले जो पॉपअप कलर्स है बहुत ही प्यारे लुक देते हैं। अगर आपने एक सिंपल सी आउटफिट भी पहनी है और आप इस तरीके की इयररिंग्स पहनोगे ना तो लुक बहुत ही अच्छा आता है। तो इयररिंग्स की तो वहाँ पे भरमार है। इस तरीके के वेंडर्स आपको जगह जगह खड़े मिलेंगे जो पचास रुपये, सौ रुपये में इयररिंग्स दे देते हैं। और ये थीम बेस्ड इयररिंग्स जो है बहुत ही ट्रेंडी लुक देते हैं, बहुत ही कूल लगते हैं पहनने के बाद।
तो फैशन ज्वेलरी के अलावा Sarojini Nagar Market में आपको बहुत सारी ऑक्सीडाइज ज्वेलरी मिलेगी, oxidise neck pieces, oxidised earrings, danglers वगैरह बहुत सारे मिल जाएंगे। वैसे भी कुर्तीज़ के साथ, कुर्ता सेट्स के साथ ये वाली ऑक्सीडाइज ज्वेलरी बहुत ही अच्छी लुक देती है, एक ट्रेडिशनल लुक देती है। तो आप इसको कैजुअल वेयर में भी और फेस्टिव वेयर के हिसाब से भी पहन सकते हो। इसके अलावा आपको दस दस रुपए में इस तरीके से फेरी वाले घूमते मिल जाएंगे जो दस दस रुपए में स्टड्स बेच रहे होते हैं। तो आप जैसी मर्जी चाहो एक मिक्स कलेक्शन अपनी वहां से बना सकते हो। नेक्स्ट आपको मिल जाएगी इस तरीके की डेनिम कलेक्शन, जिसमें कि denim capris, denim dungarees, shirts, long long shirt और शॉर्ट स्कर्ट, इस तरीके की आपको बहुत सारी कलेक्शन मिलेगी सौ रुपये में, डेढ़ सौ रुपये में। पर आपको इसको ख़रीदते वक्त अच्छे से चेक कर लेना, क्योंकि इसमें कई बार स्टेन्स लगे होते हैं, कुछ पीसेस ख़राब भी होते हैं, तो अच्छे से चेकआउट करके ही ख़रीदनी है। अगर मैं बात करूँ इसकी क्वालिटी की, तो क्वालिटी मुझे कुछ खास नहीं लगी, एवरेज से ही इसकी क्वालिटी थी, कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये न्यू कलेक्शन है या पुराना मटेरियल है। यहाँ पे आपको इस तरह की कॉटन लॉन्ग स्कर्ट्स भी मिल जाएंगी। ये वाली स्कर्ट्स मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी, इनके अंदर लाइनिंग भी थी, बिल्कुल भी सी थ्रू नहीं है। इस तरीके की स्कर्ट जो है दो सौ दो सौ रुपये में मिल रही थी, बहुत ही अच्छे प्रिटी कलर्स थे। एक स्कर्ट मैंने खरीदी भी है ब्लू कलर में, अगर आपने मेरा चैनल विजिट किया है तो आप देख सकते हो उस स्कर्ट को मैंने स्टाइल करके दिखाया है, उसकी क्वालिटी वगैरह काफ़ी अच्छी है, तो आप वहाँ से चेक करके इसका आइडिया भी ले सकते हो, आपको एक पूरा आइडिया मिल जाएगा कि किस तरीके की इनकी लुक लगेगी। साथ ही आपको मिल जाएंगे इस तरीके के कुर्ती प्लाजो सेट जो कि तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये में अवेलेबल थे। पूरा कुर्ती प्लाजो का सेट है, पर I think ये वॉश होने के बाद इसकी वो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं रहती है, इसलिए मैं मैंने वहाँ से इस तरीके का कोई भी मटेरियल परचेज नहीं किया। नेक्स्ट, अगर आप अपने कैजुअल वेयर की लुक के लिए कुछ टी शर्ट्स या क्रॉप टी शर्ट्स या loose T shirts, over size T shirt ढूंढ रहे हैं तो इस तरीके की टी शर्ट्स की बहुत कलेक्शन मिल जाएगी आपको सौ रुपये में, एक सौ पचास रुपये में। इसमें बहुत सारे कलर, प्रिंट, साइज, बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए मिक्स ही कलेक्शन है, आप अपने अकॉर्डिंग चेक करके ले सकते हो। साथ ही आपको मिल जाएंगी इस तरीके की कॉटन शर्ट्स, प्रिंटेड शर्ट, और ये वाली शर्ट्स भी आजकल बहुत ट्रेंड में है, गर्ल्स में भी बहुत अच्छी लगती है। तो ये वाली शर्ट जो है आप फॉर्मल, कैजुअल वेयर किसी भी तरीके से पहन सकते हो। तो अब समर्स में अगर आपका कहीं वेकेशन का प्लान बन रहा है तो, और अगर आपको कुछ वन टाइम वेयर वाली ड्रेस लेनी है तो आप इस तरीके की फ्लोरल मिडी ड्रेसेस ले सकते हैं। ये वाली दो सौ दो सौ रुपये में अवेलेबल थी, जो नी लेंथ, मिडी लेंथ और कुछ कुछ लॉन्ग लेंथ में भी थी। ये वाली ड्रेस का फैब्रिक काफ़ी लाइट वेट था, प्रिंट्स वगैरह बिल्कुल समर के अकॉर्डिंग थे, फ्लोरल प्रिंट बहुत ही अच्छे लगते हैं। इसमें एक, एक और बेनिफिट था कि इन सभी ड्रेसेस की स्लीव्स जो है या तो फुल स्लीव्स थी या थ्री फोर्थ थी, तो टैनिंग वगैरह का भी इशू नहीं रहेगा।
साथ ही आपको मिल जाएँगे इस तरीके के कॉटन स्ट्रैपी ड्रेसेस और ये वाली ड्रेसेस भी दो सौ रुपये में अवेलेबल थी। ये वाली भी बहुत प्रिटी लग रही थी और बिल्कुल ये वाला फ्रेश कलेक्शन लग रहा था, कहीं से कोई ऐसा यूज्ड मटेरियल वाली इसकी लुक नहीं थी। तो आप इस तरीके का कलेक्शन भी ले सकते हो। नेक्स्ट है ये नेक पीसेस की शॉप, जो कि शॉप नंबर 99 के बाहर एक भैया लगाते हैं अपनी। इन वाले भैया के पास ना बहुत डिफरेंट कलर के नेक पीसेस थे, बहुत ही डिफरेंट डिज़ाइंस, बड़े बड़े चोकर, रानी हार टाइप के नेक पीसेस, मोतियों में और स्टोन्स में, मतलब काफ़ी डिफरेंट कलेक्शन था। एक ऑक्सीडाइज ज्वेलरी से हटकर मुझे इनका काफ़ी डिफरेंट कलेक्शन लगा। प्राइस सभी नेक पीसेस के डिफरेंट थे, कलर्स बहुत सारे अवेलेबल थे इसके अंदर। सौ रुपये से स्टार्ट होके और उसके बाद डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये इस तरीके से इन भैया के नेक पीसेस से। जैसे इस तरीके के नेक पीस अगर आप लोगे तो बाहर आपको बहुत ही महंगे मिलेंगे, पर यहाँ पर यही डेढ़ सौ, दो सौ में आपको ईजिली मिल जाएगा। इसके अलावा आपको इस तरीके की टोकरी में भैया ले, नेकलेस लेके घूमते मिल जाएंगे, जो कि पचास पचास रुपए में नेकलेस दे रहे थे। और ये वाले जो नेक पीसेस है ना, ये साड़ी के साथ बहुत ही अच्छे लुक देते हैं। तो यहाँ से तो मैंने तीन चार नेक पीसेस खरीद लिए। साथ ही आपको समर्स में फेस कवर करने के लिए, अपना सिर कवर करने के लिए इस तरीके के सौ सौ रुपये में स्टॉल्स भी मिल जाएंगे, जो कि कॉटन में थी और इनका साइज़ भी काफ़ी अच्छा खासा लंबा चौड़ा साइज़ था। नेक्स्ट आपको मिल जाएंगे इस तरीके के श्रग्स, जो कि क्रोशिया नेट के स्टाइल में थे और ये वाले जो है ये भी सौ रुपये में अवेलेबल थे। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल थे, बहुत सारे डिज़ाइन भी थे, स्लीवलेस, ओपन फ्रंट, स्ट्रैपी। साथ ही मैं आपको बता दूं, ये वाली जो शॉप है ये हॉट पॉट छोले भटूरे वाली शॉप है, जो बिल्कुल पार्किंग के सामने है। बहुत ही गंदे छोले भटूरे बनाते हैं, यहाँ से बिल्कुल ना खाएं। हमने खरीदे थे, सारे फेंक दिए।
तो मार्केट में और भी बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, जैसे पचास रुपए के तीन क्रंचीज़।
Hair clutchers, hair bands, hair bow tie और नेल पेंट्स वगैरह, मेकअप का सामान, हेयर बैंड्स, मतलब बहुत सारा सामान अवेलेबल है। तो ये वाला भी बहुत रीजनेबल प्राइस पर ही अवेलेबल है। तो अगर आप कुछ और भी ट्राई करना चाहते हैं तो Sarojini Nagar Market में आपको की चेन्स मिल जाएंगे, सौ सौ रुपये में टॉयज़ मिल जाएंगे। तो ये सारा सामान भी आप यहाँ से ले सकते हैं। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो, थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और आगे भी इस तरीके के कंटेंट देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को ऑन कर ले, जिससे कि आपको मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाए। Till then for next video, bye bye.